Hello दोस्तों, मैं सत्यम कुमार उपाध्याय आपके अपने channel how to use an app पर स्वागत करता हूं दोस्तों। दोस्तों मैं आप सभी को एक एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूं जो दोस्तों एक हिंदी रेसिपी, यहाँ पे आपको दिख रहा है हिंदी रेसिपी। ये दोस्तों क्या करता है कि आपको रेसिपी प्रोवाइड करता है, अलग-अलग फूड जो होते हैं उनको जो आप फूड की रेसिपी आपको चाहिए उसके लिए आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, ये एप्लीकेशन को यूज़ करना है। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आप इस रेसिपी को, जितने भी फूड हैं भारत में वो आपको मिल जाएंगे दोस्तों इसमें रेसिपी। चलिए मैं सबसे पहले इंटरनेट को ऑन कर लेता हूँ। इंटरनेट को यहाँ से आपको ऑन करना है क्योंकि ये ऑनलाइन है दोस्तों, ऑनलाइन ही आपको देगा। इस पर क्लिक कर लेता हूँ। देखिए हिंदी रेसिपी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर लेता हूँ। देखिए क्लिक करते ही देखिए इस तरह से आपके सामने ओपन होगा और उसके बाद देखिए रेसिपी बुक इस तरह से ओपन हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आपको दिखाई देगा, कह रहा है टुडे रेसिपी, मतलब आज का रेसिपी। देखिए बेसन और प्याज की सब्जी, सौंठ की चटनी, देखिए ऐसे ऐसे ड्रैग करते रहिए, स्वादिष्ट गोभी मंचूरियन, देखिए इस तरह से। उसके बाद देखिए नींबू हरी मिर्च का अचार, भुट्टे की चटपटी चाट, बेसन और प्याज की सब्जी, उसके बाद सौंठ की चटनी। या देखिए, तो चलिए मान लीजिए सौंठ की चटनी पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ से कितनी अच्छे से बता रहा है, यहाँ पे देख सकते हो। इमली का पेस्ट आपको चाहिए करीब आधा कप, पानी चाहिए एक कप, जीरा चाहिए आधा चम्मच, सौंठ पाउडर आधा चम्मच, हींग एक चुटकी, लाल मिर्च पाउडर, और ये देखिए यहाँ पे गुड़ देखिए आठ बड़े चम्मच, नमक काला स्वाद अनुसार और तेल एक चम्मच। और ये देखिए यहाँ पे विधि लिखी हुई है, कितने लोगों ने देखा है यहाँ पे आप देख सकते हो एक हज़ार दो सौ दो, मतलब बारह सौ दो लोगों ने देखा है। और यहाँ पे देखिए इस पर अगर क्लिक करते हो आप इस टेक्स्ट पे, तो आप इसकी फ़ॉन्ट को बढ़ा सकते हो। देखिए ये बड़ा हो गया दोस्तों, आप देखिए बड़ा बड़ा आपको दिखाई दे रहा होगा। इमली का पेस्ट आधा कप, पानी एक कप। उसके बाद यहाँ पे आप इसको ऑटोमेटिक कर सकते हो, सेट कर सकते हो, कैसा चाहिए, डार्क चाहिए, लाइट चाहिए, जो आप दिख रहे हो। यहाँ पे आप शेयर कर सकते हो किसी के पास, अगर इस पर क्लिक कर लेते हो तो आप शेयर कर सकते हो दोस्तों, जहाँ चाहे वहाँ जिसके पास शेयर करना चाहते हो, जो आपकी रेसिपी है किसी और को चाहिए तो आप इसको शेयर कर सकते हो। अगर इस पर क्लिक करोगे इस पर, तो अगर इस पर क्लिक करोगे तो ये आपको फेवरेट्स में आ गया। फेवरेट मतलब कि आपका फेवरेट है। चलिए देख लीजिए दोस्तों, कुछ ऐड आ सकती हैं लेकिन हमें ऐड से नहीं लेना है, हमें जो इसमें जो ओरिजिनल चीज़ है उसको हमको लेना है।
Resell the latest blouse designs or resell designer shirts. Earn up to 15,000 rupees.
यहाँ से कट कर लेते हैं उसको। देखिए यहाँ पे मैंने फेवरेट्स में इसको जब लगा दी तो यहाँ पे जब मैं इस फेवरेट्स पर क्लिक करूँगा इस पर, तो देखिए यहाँ पे सौंठ की चटनी फेवरेट में, अगर मैं इस पर ऐसे फिर से ये जो इस पर क्लिक कर दूँ तो ये हट जाएगा दोस्तों। बैक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देगा पहले पालक स्पेशल, पालक का बहुत सारा, देखिए चने पालक की सब्ज़ी, पालक की चटनी। यहाँ से मुझे तो पालक की चटनी अच्छी लगती है, इस पर क्लिक कर लेता हूँ। देखिए पालक की चटनी आपको देखिए पालक सौ ग्राम आपको चाहिए, हरी मिर्च पाँच, अदरक यहाँ पे एक इंच का टुकड़ा, उसके बाद हींग एक चु-, एक चुटकी, जीरा आपको मिलेगा, नमक एक छोटी चम्मच और अमचूर पाउडर। यहाँ पे आपको सारे लिखे हुए कैसे बनाना है और इतने लोगों ने देखिए दोस्तों देखा है।
और इसको आप यूज़ कर सकते हो दोस्तों। अगर दोस्तों अच्छा लगा तो लाइक कर दें। उसके बाद और सारे देख रहे हैं, पालक की चटनी, पनीर, पालक पनीर डोसा, इसी तरह से सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। आलू पालक सब्जी मुझे बहुत अच्छी लगती है। यहाँ से आप तेल देख सकते हो, दो चम्मच जीरा, आधा चम्मच प्याज आप देख सकते हो, हरी मिर्च, अदरक, सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, बिल्कुल अच्छे से पढ़ सकते हो दोस्तों। कोई दिक्कत हो आप मुझे comment कर सकते हो, मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूँगा। यहाँ से बड़ा देखिए, बड़ा यहाँ बड़ा पाव, सा, साबूदाना पनीर के बड़े, पराठा बड़ा, आलू बड़ा देख रहे हो, आलू दही बड़ा, मसाला बड़ा, या देखिए दही बड़ा, ये बहुत मज़ा आता है इसको। देखिए दही यहाँ कितने लीटर चाहिए करीब। उसके बाद उड़द की दाल, शक्कर चाहिए, किशमिश एक बड़ा चम्मच, भुना जीरा, हरी मिर्च, जीरा, हींग, चाट मसाला पाउडर, तेल, नमक, इमली, देखिए चटनी के लिए इमली। उसके बाद यहाँ देखिए विधि, और देख सकते हो अच्छे से आप पढ़ के बना सकते हो दोस्तों। और देखिए सत्रह हज़ार उनासी लोगों ने देखा है दोस्तों। तो दोस्तों अच्छा है, आपको अच्छा लगा होगा। और चलिए यहाँ पे देखते हैं रिकमेंडेड में रिकमेंड किया जा रहा है, तो देखिए यहाँ पे रिकमेंड में कुछ ऐसी दिखाई जा रही है, ठीक है। और यहाँ पे मोस्ट शेयर, जो शेयर बहुत ज़्यादा किए गए हैं, गोलगप्पे की रेसिपी बहुत ज़्यादा शेयर की गई है, पाव भाजी बहुत आपको इसको किया गया है, सूजी और मैदे की जलेबी को भी देख लीजिए, जलेबी यहाँ पे आपको दिख रहा है। देखिए दोस्तों, देखते ही पानी आ जा रहा है दोस्तों आँख में, यहाँ पे मुंह में पानी आ जा रहा है, आँख में भी पानी आ जा रहा है। <laughs> और उसके बाद अगर सूजी के पकौड़े जाओगे, बालू शाही, आलू बड़ा, यहाँ पे दही सैंडविच बनाने में कितना मज़ा आएगा दोस्तों, देखने में मज़ा आ रहा है, तो आप बना सकते हो दोस्तों। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे वीकली रेसिपी आम का रायता, यहाँ से राजस्थानी मिर्ची बड़ा। तो ये दोस्तों मुझे बहुत अच्छा लगा एप्लीकेशन, तो मैं सोचा कि मैं थोड़ा सा इनके बारे में बता दूँ। यहाँ पे देखिए ऑल रेसिपी पे क्लिक करोगे, यहाँ पे ऑल रेसिपी पे क्लिक करते ही आपके सामने सारे रेसिपी आ जाएंगे। सोया कीमा, पीनट बटर, बाजरा खिचड़ी, एक चाउ चाउ, सारी मतलब कि वेजिटेरियन भी है और नॉन वेजिटेरियन, शाकाहारी भी और मांसाहारी। तो मैं बताऊंगा कैसे आप शाकाहारी केवल देख सकते हो। देखिए मूंगफली के पकौड़े, लौकी बड़ी की सब्ज़ी अगर आप चाहिए तो वो आप देख सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं और भी क्या यहाँ पे रेसिपी हमें देखने को अच्छी मिल जाती है। तो कुछ भी एक पे क्लिक कर लेते हैं, जैसे चना दाल, नारियल चटनी, इस पर क्लिक किए तो देखिए यहाँ पे सारी रेसिपी अच्छे से, आवश्यक सामग्री क्या क्या चाहिए हमको, सबसे पहले उसको आपको अपने पास रख लेना है। उसके बाद आपको विधि को अच्छे से समझ लेना है, यहाँ पे देख सकते हो। और बहुत ही अच्छा है, थोड़ी बहुत ये मीशो का एप्लीकेशन का थोड़ी ऐड इसमें डाला गया है, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं है, हमें जो है काम करना है अच्छे से, ठीक है।
We sell the latest blouse designs और we sell designer suits. Earn up to 50.
इसको इससे हमें काम, काम ले लेना है। और यहाँ से आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे ऑल रेसिपी समझ गए। यहाँ पे फेवरेट्स मैंने बताया था कि यहाँ पे जैसे ही क्लिक किया, ये देखिए फेवरेट में आ गया दोस्तों इस तरह से। तो जिसको आपको अच्छा लगे फेवरेट में आप ला सकते हो और अच्छे से यूज़ कर। मैंने कहा था देखिए वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन कैटेगरी भी दी है। वेजिटेरियन पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे शाकाहारी जो भी फूड हैं आपके सामने आ जाएंगे। देखिए सारे शाकाहारी हैं दोस्तों, ये शाकाहारी सारे वेजिटेरियंस हैं। इनको आप देख के कोई भी बना सकते हो दोस्तों, बस आपके पास सामग्री होनी चाहिए। तो मान लीजिए मैं इसमें कोई भी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ चावल की चकली, इस पर क्लिक किया, देखिए चावल की चकली दोस्तों, ये कितना शानदार लग रहा है दोस्तों, आप खाने में कितना मज़ा आएगा जब देखने में इतना मज़ा आ रहा है दोस्तों। दोस्तों अगर मज़ा आ रहा है तो लाइक कर दें और इस तरह से बैक कर लेते हैं।
बहुत सारी चीज़ें हैं तो मैं सारी चीज़ें तो नहीं दिखा सकता, बस मैं समझा सकता हूँ कि आप कैसे इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हो। अगर आप नॉन वेजिटेरियन पर क्लिक कर लेते हो तो नॉन वेजिटेरियन रेसिपीज़ आपके सामने दोस्तों आ जाएंगे बहुत सारे, ठीक है। तो मैं तो नॉन वेजिटेरियन नहीं हूँ, लेकिन तब पर भी मैं आपको दिखा दिया कि इस तरह से आप इसको देख सकते हो। उसके बाद अगर आप राइस पे क्लिक करोगे, कैटेगरीज बांटी हुई है, राइस पे क्लिक करोगे तो राइस आ जाएंगे। देखिए हैदराबादी दम बिरयानी, यहाँ पे मसाले भात, केसर पुलाव, गट्टा पुलाव, हटर मटर, ये सारी चीज़ें आपको देखिए। जीरा चावल ये अच्छी है, यहाँ पे आप देख सकते हो। बासमती चावल कितना चाहिए, घी कितना चाहिए, तेल कितना चाहिए, सारी सामग्री और यहाँ पे विधि आप देखिए अच्छे से बना सकते हो दोस्तों। चावल को साफ़ कीजिए, धोकर इतने घंटे, आधे घंटे के लिए पानी में भिगो दीजिए, आधे घंटे बाद चावल में अतिरिक्त पानी निकाल कर हटा दीजिए। सारी चीज़ें यहाँ पे है और यहाँ पे आप इसको अच्छे से बना सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर केक्स पे क्लिक करूँ तो केक्स आ जाएंगे, जैसे चॉकलेट का cake, mango cake, paneer cake, mocha dip, oatmeal cake. चलिए मैं मैंगो केक पर क्लिक कर लेता हूँ। मैंगो केक पर क्लिक करने देखिए इस तरह की आप केक बना सकते हो। यहाँ से आपको आवश्यक सामग्री में आम देखिए 300 ग्राम चाहिए, मैदा आपको एक कप चाहिए, चीनी पाउडर आधा कप चाहिए 100 ग्राम, दूध चाहिए तीन से चार टेबल स्पून, यहाँ से कंडेंस मिल्क चाहिए, किशमिश चाहिए, काजू चाहिए, बेकिंग पाउडर चाहिए और यहाँ से आपको विधि चाहिए। विधि यहाँ पे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, विधि आपको होना चाहिए और सबसे पहले सामग्री होना चाहिए, उसके बाद विधि और उसके बाद आप बना सकते हो अच्छे से। मैं कर लेता हूँ। उसके बाद आता हूँ ब्रेड रोटी। अगर ब्रेड रोटी पे क्लिक करूँ तो बहुत सारे जो रोटी के प्रकार हैं, जैसे पनीर पराठा, दही का पराठा, यहाँ पे देख सकते हो आप, तिरंगा पराठा। देखिए तिरंगा पराठा दोस्त, तिरंगा जैसा हमारा भारत का है ना तिरंगा, वैसा पराठा बना सकते हो। देखिए इस तरह से आप देखिए यहाँ पे सारी सामग्री और उसके बाद विधि। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ी बहुत आ रही है, इसे हमें फ़र्क नहीं है, हमें बस रेसिपी को अच्छे से समझ लेना है और उसको यूज़ करके अच्छे से हमें खाने को बनाना है और खाना है।
We sell latest blouse designs और we sell designer churidars. Earn up to 15.
देखिए बहुत सारे पराठे आपको अच्छे यहाँ पे मिल सकते हैं, तो आप देख सकते हो। और यहाँ बैक कर लेता हूँ, ठीक है, आई थिंक समझ गए होंगे आप। ग्रेवी और करी पे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे बहुत सारे करी यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है, इसको देख सकते हो। उसके बाद अगर ब्रेकफास्ट पे क्लिक करते हो तो जो हम नाश्ता में खाते हैं वो सारी चीज़ें, जैसे कि दही का पराठा, यहाँ से यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। ये सारी जो चीज़ आपको चाहिए, जो भी रेसिपी चाहिए आपको मैं बताता हूँ कि कैसे आप सर्च भी कर सकते हो। अगर स्वीट पे क्लिक करते हो, स्वीट पे तो मिठाइयाँ आ जाएंगी, जैसे चौलाई का लड्डू आ गया, छुआरे का हलवा, मखाने की खीर, मूंगफली की कतली, साबूदाना खीर, देख लीजिए राजगिरा का लड्डू। चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। तो देखिए राजगिरा चाहिए आपको, इस तरह का लड्डू होता है दोस्तों। यहाँ पे आप गुड़ चाहिए, घी चाहिए, किशमिश चाहिए, सारी चीज़ें आप देख सकते हो। तो मैं बैक कर लेता हूँ। नारियल के लड्डू यहाँ से और भी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हो, कुछ और भी देख सकते हो, जैसे सेब का हलवा चाहिए, सेब का हलवा भी आप देख सकते हो। यहाँ से सेब चाहिए साढ़े सात सौ ग्राम, उसके बाद देसी घी, मावा, मक्खन, चीनी, बादाम, काजू, किशमिश, छोटी इलायची, नींबू चाहिए। उसके बाद देखिए सेब को मज़ेदार हलवा बनाने के लिए यहाँ से पहले सेब को छील कर उनमें कद्दूकस कर लें। सारी चीज़ें कितनी अच्छे से लिखी हुई हैं। वन स्टेप देखिए, two step, three step, four step, five step, और यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से बना के सर्व करें, ठीक है।
इस तरह से आपका चॉकलेट का केक, ये भी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। यहाँ स्नैक्स पर क्लिक करोगे तो स्नैक्स जो हम खाते हैं वो भी आपके सामने आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ सीडीज़ पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आ जाएंगे। उसके बाद जूसेस, जूसेस मतलब कि जो हम जूस पीते हैं, जैसे खरबूजे का सेक, आंवले का जूस, जो भी, जैसे आंवले का जूस आपको बनाना है तो यहाँ से आपको आंवला बहुत सारे गुणों खान होता है, यहाँ से सारी चीज़ें आपको आंवला सबसे पहले चाहिए बड़े आकार का। उसके बाद विधि है तो बैक कर लेता हूँ और उसके बाद देख लेता हूँ अचार। देखिए पिकल, पिकल में अचार, देखिए चटनी, पिकल भी है, पिकल चटनी, यहाँ से अनार की चटनी, देखिए अनार की चटनी दोस्तों बना सकते हो। देखिए इस तरह से दोस्तों, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दें। और यहाँ से आप देख सकते हो धोकर अच्छे से बना सकते हो दोस्तों, ये बिल्कुल गारंटी है दोस्तों। उसके बाद अगर सूप्स पे क्लिक करोगे तो सूप्स आ जाएंगे बहुत सारे। तो मैं देखिए कोई सूप देख लेता हूँ, पालक सूप बहुत अच्छा लगता है, पालक सूप आप देख सकते हो। पालक दो कप कटी हुई, प्याज आधा कप बारीक कटी हुई, लहसुन की कलियाँ, ताज़ा मलाई, मक्खन, मकई का आटा, नमक स्वाद अनुसार, मक्खन एक बड़ा चम्मच, और यहाँ से विधि सारी चीज़ें अच्छे से लिखी हुई हैं, ठीक है। और यहाँ से आप देख सकते हो दोस्तों। तो चलिए, तो ये आने दीजिए, इससे फ़र्क नहीं है।
We sell the latest blouse designs और resell design jewellery.
तो इस तरह से दोस्तों इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। और भी चीज़ें हैं कि कैसे आप खुद सर्च कर सकते हो।
Earn up to 50.
और यहाँ पे बैक कर लेता हूँ। मिसलिनियस में सारी चीज़ें जो भी आपकी रेसिपी अभी तक मैंने दिखाई वो भी है, और उसे अलग-अलग भी आपको मिल सकती हैं, ठीक है। यहाँ से, यहाँ से आपको और सारी भी चीज़ें, अलग-अलग चीज़ें भी मिल सकती हैं। जो भी रेसिपी चाहिए आप सर्च कर सकते हो। मान लीजिए अब मुझे एक रेसिपी चाहिए कोई ऐसा जो हमको इसमें नहीं मिला, मान लीजिए हमको नहीं मिला, हमको चाहिए रसगुल्ला, तो देखिए यहाँ पे मैं आऊँगा सर्च रिजल्ट पे, देखिए क्या आऊँगा, इस सर्च यहाँ पे देखिए इस पर क्लिक करूँगा, ध्यान दीजिएगा, इस पर क्लिक करूँगा और टाइप करूँगा रसगुल्ला। देखिए दोस्तों मैं टाइप कर रहा हूँ रसगुल्ला और टाइप देखिए रसगुल्ला पर क्लिक किया। देखिए दोस्तों हमारे सामने रसगुल्ला आ गया दोस्तों, कैसा लगा दोस्तों? ये देखिए रसगुल्ला आ गया आपके सामने, मज़ा आ गया दोस्तों देख के। इस पर क्लिक करके ये देखिए बड़ा है, यहाँ से देखिए फुल क्रीम दूध एक लीटर चाहिए, चीनी दो कप चाहिए, दो कप, पानी चार cup, citric acid, rose essence कुछ बूंदे, और यहाँ पे आपको विधि बहुत सारे मिल जाएंगी। और यहाँ पे देखिए लोगों ने देखा भी है, करीब 1800 प्लस लोगों ने देखा है। तो इस तरह से इस, इसको यूज़ कर सकते हो, जो चाहे यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो रेसिपी दोस्तों। दोस्तों यही रहा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दें, कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हो, और इसको शेयर कर दें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से मेरे साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए, बनाते रहिए, खाते रहिए, खिलखिलाते रहिए।